दिल्ली के आनंद पर्वत इलाके में गुलशन चौक के नज़दीक एक किराए के मकान में रहने वाले व्यक्ति को मारकर उसका शव दफनाने का जो मामला है वो सामने आया है और जो व्यक्ति की पहचान है वो माधव के रूप में हुई है। माधव किस जगह रहता था आनंद पर्वत इलाके में, हम ठीक उस घर के बाहर मौजूद हैं। मेरे ठीक पीछे जो घर आप देख पाएंगे, इसी घर में आ, माधव बीते 5 महीने से यहाँ पर रह रहा था और होली के दिन यहाँ पर वो आता है और अपना फ़ोन जो है वो आ, अपने मकान मालिक को देकर चला जाता है। उसके बाद वो लापता हो जाता है, उसके बारे में जानकारी नहीं आ, सामने आ पाती है और जिसके बाद गुमशुदगी की जो रिपोर्ट लिखाई जाती है, उसके बाद जब पुलिस तक ये बात पहुंची है, पहुंचती है, उसके बाद सारी जो घटना है उसकी परत दर परत खुलती हुई नजर आती है। लेकिन जिन पर ये आरोप है वो अभी भी फरार हैं। लेकिन माधव जहां पर रहता था उसके मकान मालिक हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं मकान के, उनसे हम बात करेंगे और इस पूरी घटना के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले अपना नाम बता दीजिए।
मोहन कुमार पांडे।
अच्छा मोहन जी, यहाँ पर जो माधव है वो कब से रह रहा था?
लगभग 5 महीने से रह रहा था मेरे पास। हाँ।
मोहन, आप माधव, मोहन जी ये बताइएगा माधव क्या काम करता था?
वो गत्ते की फैक्ट्री में आनंद भर काम करता था। वो लड़का ठीक था और थोड़ा दारू पीता था, दारू पीने में एक्सपर्ट था। होली के दिन, होली के दिन जो है वो एक ग्यारह बज के उनतीस या लगभग बारह बजे, मतलब यही टाइम में वो घड़ी नहीं देखे, हमारे केन के ऊपर मोबाइल और रख के और हमारे, हमारे को पापा कहता था, घरवाली को मम्मी कहता था, बेटी को दीदी कहता। बोला कि हमारे घरवाली को कि मम्मी ये मोबाइल यहाँ रख के जा रहा हूँ होली खेलने के लिए, कहीं रास्ते में गिर जाएगा और नहीं तो कोई छीन लेगा तो पता नहीं लगेगा और मैं जा रहा हूँ। उसके बाद हमने घर से उठा उसको देखने के लिए कि मोबाइल यहाँ क्यों रखता है, फिर वो चला, चला गया, दिखाई नहीं पड़ा। होली के दिन यदि वो, वो नहीं आया तो हम लोग सोचे कि 26 तारीख को आ जाएगा, कहीं दोस्त साथी के पास गया होगा। 26 को नहीं आया तो 27 से हम थाना में इतला करने के लिए चले गए हैं आनंद पर्वत पुलिस वाला के पास। तो वहाँ पता लगा कि उस इतला उनका जीजा ने डाल दिया है।
जीजा क्या नाम था?
उन, वो डॉक्टर है, त्रिनगर में डॉक्टर है। और पुलिस के सामने हमने फ़ोन उसका दे दिया और वो जांच पड़ताल हुई तो वो जो है ज्योति नाम के लड़की से उसका बात विचार चलता था और वो दारू पीती थी, वो दारू पीता था और वहाँ उसकी मौत हो गई लगभग।
अच्छा, ये बताइए, मतलब जो ज्योति का नाम आ रहा है तो उसके बारे में क्या आपको कोई जानकारी या फिर कुछ और?
कोई जानकारी नहीं। हमारे को, हमारा किरदार था, हम इसमें रहते हैं, किरदार इसमें रहता है, किरदार कहाँ गया कब गया हम थोड़ा ध्यान नहीं रखते हैं क्योंकि हमारे पर मोबाइल नहीं है। लेकिन किरदार हमारा एक दो दिन नहीं आता है तो मेरे अंदर बौखलाहट हो जाती है कि हमारा किरदार गया तो कहाँ गया और बता के नहीं गया। इसके चलते हम थाना में गए थे।
ये बताइए, माधव यहाँ पर आप बता रहे हैं 5 महीने से रह रहा था, तो क्या कोई दोस्त आते जाते थे या फिर कोई रिश्तेदार वो माधव का कोई मिलने आया हो?
कंपनी में जो लड़के काम करते थे कभी काल आते थे और चले जाते थे, लेकिन पर्सनल इसके पास तो कोई रहता नहीं था। और ये होली के दिन की घटना घटी
अच्छा, माधव कहाँ का रहने वाला था?
है। अलीगढ़ बुदाऊ का, बदाऊ।
ये बताइए, माधव के कोई परिवार से यहाँ पर कभी मिलने आया हो 5 महीने से पहले या फिर
उनका ना, उनका जीजा आते थे, उनका वो डॉक्टर हैं। अब तो हम ड्यूटी करने वाले आदमी रहते हैं।
आप क्या करते हैं?
हम लोहे के खराद के काम करते हैं पाँचवा कीर्ति नगर में। हमारा उम्र पैंसठ साल लगभग है और एक बेटी है हमारी, और उसी के लिए काम करता हूँ और सदा सत्य बोलता हूँ और सत्य के पक्ष पक्षधर हूँ। और ये जो हादसा हुआ है, जो कांड किया है, उसको मैं सरकार से, कोर्ट से अपील करता हूँ कि उसको फांसी होनी चाहिए।
ये बताइए, यहाँ से जो यहाँ पे ये सारी घटना हुई है, जो जानकारी निकल कर आई, यहाँ से कितनी दूरी है लगभग?
ये लगभग ढाई तीन सौ मीटर की दूरी है, तीन तीन गली चार गली छोड़ के है।
उनसे कोई संपर्क आपका, कोई जान पहचान?
कोई संपर्क नहीं, कोई जान पहचान नहीं, कोई हमारे को उस हाँ कोई विषय में पता नहीं बेटा।
ठीक। अच्छा, ये, ये एक बात बताइएगा मुझे आखिरी कि 5 महीने से पहले मतलब माधव कहाँ रहता था, इसके बारे में कुछ जानकारी?
इसे कोई लोकेशन नहीं, कोई पता नहीं हमारे को, कुछ नहीं इससे पहले।
तो मोहन जी हैं, उनका साफ तौर से कहना है कि माधव यहाँ पर भले ही रहता था और होली वाले दिन वो मोबाइल अपना ठीक इसी जगह।